वाहि गुरू साहिब जी योजन लिहें खसम का नाव तिन कैसाद बलिहार जाओ सो निर्मल निर्मल हर गुन गावे सो पाई मेरे मन पावे सो निर्मल निर्मल हर गुन गावे सो पाई मेरे मन पावे जेह कटरा मेरहा परपूर गुर साहिब जी बसंत कभीर जी ओ एक ओंकार सतगर परसाद सुरह की जैसी तेरी चाल तेरी पूश्ट उपर चमक बाल सुरह की जैसी तेरी चाल तेरी पूश्ट उपर चमक बाल इस करम है सो तू तू डखा है और किसी के तू मत ही जाहे रहाओ चाकी चाटें चुन खाहे चाकी का चीथरा कहल जाहे शीके पर तेरी बहुत डीठा मत लकडी सोटा तेरी परे पीठा कहें कबीर पोग पले कीन मत को मारे इंट टेम कहें कबीर पोग पले कीन मत को मारे इंट टेम वाहि गुरु जी का खाल सा वाहि गुरु जी की फते इस पावन प्वित्तर शबदी विचार आप जी नू सरवन करवार है हन पंत दे महान विद्वान मान जोग सरमान जोग ग्यानी जुगिंदर सिंग जी गरंथी गुर्द्वारा मोती बाग साहिब तिना दे कोलो इस पामन शबदी विचार सरवन करो गुरु प्यारी साथ संगत जी संत बाबा भचन सिंग जी माँ पुरु कार सेवा वाले दिली दे इतिहासक अतेहोर ब्यंत गुर्द्वारियां दी सेवा करवार है हन आप जी दे चरना में चबेंती है इनना सिवावा अंदर तानमन तर्रही सेवा करके गुरु किया खुशियां प्राप्त करो गुर्द्वारा बंगला सेवदे चुगिर्दे हरी आवल्दी सेवा चल रही है एस सेवा अंदर वे हिसा पाके गुरु किया खुशियां प्राप्त करो दिली सिगुर्दवा प्रबंद गुमिट्टी वल्छो शिरी गुरु गरंत सहब जी दे बिर्द सुरूब सहवा साहिब पोथी गुटके साहिब बिर्द लिटरेचर दी अगन पेट सहवा गुर्द वारा मजनित इल्ला सहवे के सात तरीकनों सेरे अठ वजे होनी है आप जी ने इस सिवा अंदर भी जुरूर पहुंचन दी करपालता करनी खालसा जीदा परकट दिवस दिली सी गुर्द ला परबंद कमेटी वलो हर साल दी तरह इस साल भी गुर्द वारा मजनु का त्रला सहवे के मनाया जाड़ा है अमर्त वेले तुलेके शाम तक दिवान सजने ने इना दिवाना अंदर पंथ दे महान किरतनी एं कथावा चकटाड़ी आप जी नू गुरू चरननल जोडनगे आप जी ने परवारा दे समेट चवदा त्रीकनू गुर्द वारा मजनु त्ला सहवे के पौंचन दी करपालता करनी हाजरिया लवानिया बाला प्रीतम श्री गुरू हर क्रिशन महराज जिनन दे पामन पेटर सथान ते आप जी शोबत हो तिनन दे जोती जोत समामने दा दिहारा सतारा त्रीकनू हर साल दी तरह दिली सी गुर्द वारा प्रबंद कमिटी वलो गुर्द वारा बाला सहवे के मनाया जाना है आप जी ने उस अंदर वी हाजरिया पर के हर जस्दा लाहा प्रापत करना आओ अगले समेली पंध दे महान विद्वान माण जोग सनमान जोग ज्यानी जुगिंदर सिंह जी गरंथी गुर्द वारा मोती भाक साहीब आप जी ने पामनशब दी विचार नाल गुरु चरणल जोडंगे जी वाह गुरुजी का खालसा वाह गुरुजी की फते एकु ओ अंकार सतनाम करता पुरक निर्भू निर्वेर अकाल मूरत अजुनी सेबहं गुर प्रसाथ ओट पराध हमारे खंडो अनिक बिदी समझावो हम अग्यान अलब मत थोरी तुम अपन बिर्द रखावो तुमरी शर्ण तुमारी असा तुम ही सजन सुहे ले रखो रखो रान हार दयाला नान करके गुले बद बख्त हम चूंब खील गाफल बे नजर बे बाक नानक भुगोयद जन तुरह तेरे चाकराँ पाखाख नानक भुगोयद जन तुरह तेरे चाकराँ पाखाख साहिब सत्गुरू बाला प्रीतम अश्टंबल वीरा शिरी गुरू हरकिर्सन सापाथशा दातार पिताजी दे मुबारक मुकदस अस्थान गुर्दवारा बंगला सहवे के जगत गुरू शबद गुरू गयान दी मूरत दसाहं पाथशाहियां दे आतमक सरूब समुची मानवतानू इकसारता एकता दा उपदेश द्रडाउन वाले शिरी गुरू गरंथ साहिप पिताजी दे सनमुक सजे दीवान अंदर जुड बैठे वड़ पहकीसत संगी जनो आप जियाने गुरू कार्दी मुर्यादा मुताबक नितनेम बानियां दे जापतों उपरंत अमरत मैं बानी आसा की वारदा जो के हर गुरू दरबार विच नितनेम रूप अंदर कीर्तन कीता जन्दै हजूरी रागी सिंगा पासों गुर बानी कीर्तन दर अस्माने ते कीर्तन उपरंत पावन दरबार विखे चल रही शिरी गुरू गरंत साहिब जी माराज दी अमरत बानी दी लड़ी वार वीचार अज वीचार अधीन आए पहगत कबीर साहब जी दे मुबार्क बचन जो के बसंत रागविच शिरी गुरू गरंत साहब जी दे अंदर शुबाहे मानने उन्हादा मूल पाठ पावन स्थान दे मुख गरंथी साहिब सितकार जो यानि बचीतर सिंग जी हुना पासों सर्वन कीता है आओ जो नियत समा गुर्बानी वीचार लिए है कीरतन दवारा इकागर होए मननो गुर्षबद उपदेश दी गुर्बानी दे गयान दी रंगत विच रंगन दा जतन करिये ते गुरु पिता दे उपदेशा नु जनन दी कोशिश करिये जी पाठ शाह आप किरपा करके सेवा लें सो विचारा दी अरंबता तो पहलो मनो बिर्तियां कागर कर देयां जी वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फते मुबारक शबद जो के ग्यारां सो शियानवे नंबर अंक शिरी गुरु गरंसा माराजी दी बानी दे रूप विच दर्जख है जिस अंदर पहुत कबीर साब जी ने इस मननू एक बहुत ही ज़्यादा गल्तान होए उस रस्ते तो रुकनदा जतन कीता है जिस रादे उते तुर के अपने असल मनूरत तो किते दूर चला जानदा है और दूर भी इतना के देह जरूर मनूख दी है करतूता निर्य पशुमा वाली है क्योंके ज़दों असी शबदनू पढ़ दे हैं ते बोती वारी दिमाग विच एक ख्याल आ जानदा है के खबरे जड़ियां साख्यां पर चलतने उना साख्यां तो बिना शबदनू समझना मुश्कल है और इस तरीके नल असी साख्यां दे मगर लग के कही वारी सदांतों भी दूर चले गए इस पावन बचन भी चबी साख्यां नू जोड के जिना नू अज आम परचलन दी गाल कर दिया भी एक गला परचलतने बड़ा पुराना एक परचलन चले आ रहे है समझन दा पर नहीं आपां गुरू दे शबद विच्चों ही इसनू खोजन दा जतन करने शबद दसरलेख है इक ओवंकार सत गुर परसाद परमिशर अकालपुर्ख वहे गुरू इक है इक नू लिखन दी भी शैली गुरू पाच्छा दी नवेक ली है क्योंके गुर्देव जी तो पहला भी ओम नू बड़ा जपे आ गया कोई ओनम केंदा सी कोई ओम केंदा सी अलग अलग तरीकें नाल लोक ओमनू इक नू अराद दे सन पर इक नहीं सन जान दे देखो जपे आ इक नहीं जा रहे हैं सी पर इक करके नहीं सी जाने हैं जान दा पिता केंदा मेरा इस्ट ओ है पुतर कहना मेरा इस्ट ओ है पच्छान एको गल समझा देती उस अलग अलग रूप विच जपे जानवाले रब दे गुनानू बयान कर देया जड़ा मंगला चरन वजों सी आम वरत देया इक ओवंकार इते गिनती दा एका पादेता ते कह देता पाई जिस तरह मरजी जापदेयों पर उस असल भी चाहे एक कोई यह है उस दे कोई टुकड़े उस दे कोई खांड़ नहीं हो सकते एका पाना भी विलखनता रही मेरे मालक जी दी क्योंके उनाने शाबद को रूप विच नहीं लिखेया अखना दे रूप विच नहीं बनाके लिखेया के एडी नू से आरी दे कका क्योंके जो तरह मदेया एक परचलन सियो सवेले के तरह मदे अर्थ लोग जिमें मरजी कट दे सन बेदा दी विचार नू ग्यान नू सास्तरा नू अपने तरीके नल बंदा विचारदा से पजशा कहन लगे ना रब दे टुकड़े ना कोई कर सके इक नू भी ना कोई अलग अलग करे जिमें एक संसारी एक पंडारी एक लाए दीबान क्योंकि उसमी तिन जोड सन से आरी नू भी वरते आ जा सकता इडी ते कका ए दूर अंदेशी नहीं दाते दी किते लोग इना तिनना दी मौर ना इस एक दे विचो दी लादेन ते मेरे मालक जी ने गाल कर दी ती कहने एका एक गिनती दा एका पाता इस दा खांड इस दे टुकड़े बड़े मुश्कल ने नी कीते जानगे जो ओम करके लोग जब दे सान अलग अलग नामा नाल जान दे सन मेरे मालक ने कह दिता ओ एक है ते कार शबद नाल जोड दिती ते कह दिता ओ निरंतर सर्ब व्यापक है हुन ओस रबद एक नामनू अलग रूप विच बरकत देखके ना मूर लईं क्योंके जड़ा है इस सब विच है फिर जड़ा भी कम है ओ आप कर दे जड़ा कारज करंद है ओ आप करंद है पर एको गल कहती एको है पाई एको है साहिब मेरा एको है ओ अंकार सब विच रमिया ते निरंतर सर्ब व्यापक है सब्द मलक है समस्त विच मौजूद है सत गुर परसाद ओ अकाल पुरक जो सर्ब व्यापक है ओ मिलदा के में है ओ सचे गुरू दी परसाद होंद है किरपा दी राही मिलदा है जो सदीव सच हनेरे नू मिटाके परकाश बिच लेंद है सदीव सच रेंद है औस दे ग्यान औस दे गुर बदल दे नहीं इसके के गुरू नो सत寗ु कहता सत गुर अगे ने पर साथ परपा गुरू भी सचा है सो गुर करो जे बहुरना करना ऐसा ना हो भे इतने तो इतने तक गुरू रिया जी बाबा बाबा चला गया हुँ दूसरा गुरू आगे बाद्य है जिना सादागीच मौजूद रहन वाल है सच है, अमिट है ए मंगला चरहन दी काल है फिर सरलेख दे विचाया बसंत इरागदा नाम है कबीर जीओ कबीर साहब जीदा बचान है एक हो रिते शोटी जी अर्ज करना ते आंदेओ सत गुरा दी 220 अमरत बानी वेच किते भी नानक जीओ अमरदास जीओ गुरु अंगद साब जीओ शबद नहीं मिलेगा गुरुवा ने किते नहीं लाया लेकिन पगताँ दे शबदाँ दे स्तृलेख भी चीह बानी पगतर विदास जीओ की बानी नाम देव जीओ की बसंत कबीर जीओ शबद बसंत रागवी चाहते है कबीर जीदा इन्ना सतकार मेरी मलक ने देता है क्योंकि पहगत मुखेते बोलदे से बचन खोबंदे क्यों हुंदे ने क्योंकि हार हार जान दोए एक हैं बिम्ब बिचार किछना है परमिशर्दा सिमरन करके रबदे पागट रबदे सिख पूरन गुर सिख उसदा रूप हो गए उन्हान गुरुने सनमान देता है उन्हें शबद दे विच रहा हुए ते परकरन मताबक गाल लग दी अभी किसे कुटे नो संबोद न कीता जा रहे है अखरी रूप विच वाकई अर्थ एक कुटे दे मुखातब होके कुछ कहना पर इते चार पैराँ वाले कुटे दी गल ने साखी कार ने जोड़ देता है पर कुटा आ गया ते उसनो संबोद न कीता है पर पात्षा नो पुछिए दातार जी आप जी दे कुटे दा सनमान बड़ा कर दे वानीच बड़ा प्यारा जिकर है सनमान दी गाल देखो हर जगा किसे ना किसे गुन दे नल सनमान कीता गया तो कहने बंदे तेनू मैं ग्यान देना चूँ न किते कुटे तो इसे खिया लेल है इस दा मतलब है कुटा बंदे नालो किते उपर चला गया है पुरते एक बाद है पिता जी दा बचन है स्वामी कोग रह जो सदा स्वान तजतने नित नानक एहे बिद हर पह जो के जी रहे है ते ओ बड़ा तेरे लिए ओ भी कुछ ग्यान देन वाला हो गया तेनू सिखेया मिल सक दी है उस तो उस वर्गा बन जा पर कुटे दा एक अबगुन भी नाल बयान कर देता कहने ने जिते है इस तो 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 एक ग्यान लेना है इस तो सिखेया लेक दा वफादार होना है तो ते कहा देता इस विच एक अबगुन भी नाल छुपे है ओ लालच दा लोब दा उस गलनू भी दो रहा है कि ते तो पूरी गल सुनन तो बिना तुर पहें अज कुटे नू भी लोग पूज दे है बड़ा याद कीता है जान दे शरादान दे वेच गुर्मत नहीं है वो मैं भी बेंती कर दे हो गुर्मत दा कसोटी गुर्मत दा सिदाहंत नहीं है पर समाज दी कर चलन ऐसा बन गया है कि सानू नोटिस बोड़ते लिखना बेंदा है जीस तरीक तो इस तरीक तक शराद है जदकी गुर्मत दा कोई सरोकार नहीं उसी जड़ागा है गुर्मत एक एंदे ने जीवत पितर ना मनने कौमुए सराद कराही पितर भी बपरे कोको पावें कौवा कौकर खाही और इते गुरु पिता जी नो जदो पुशे अबाबा जी ए इशारत उसी कुते बल कीता है आप जी उनकेरे कुते दी गाल कर देया हूँ ते मेरे मालक ने तान गुरु नानक सावदा बचाने जी नाब उलदा हुआ शरी राग बिचा है लब कुता उड़ चुऱ ठाकादा मुर्दार लब नो कुता के आए यथे उस कुते दाजी कर आए एक स Karlे बिच अब कुन शोपे है जेड़ा कुते बर गिया रकतां करता है जी नो बन देबिच वसिया हुए है लब कुता कुरचु उतना जी लब कुता दे मन दे सोच वासते इशारा है भी तेरी सोच के होजी है तेरे मन दे विचार कैसे ने तेरे मन दे अंदर चल की रहा है इसनो एक बारी होड़ मैं गल खोल देया कि ते बंदा सोचे भी अंदर कुटा के में वासते बढ़ नी साकता शरीर विच दूसरी रू कोई आजे ते बंदा तड़ा फुट दे जी इस दे उत्ते कोई ओपरी रू रू आगई बंदे दोड़ दे है परिशान उन्दे है ते जे शरीर विच वासती रू बार निकल जाए ताइस नुदी कड़ी कोई नी रख़दा पर दो शरीर एक शरीर विच दो रूँआ नी टिक दी है ते जे कुटा बैटा है ते रू होएगी ना जिन्दी चीज अंदर जा सकती पर ओशरीर करके जानी सकती ते बाबा नानक जी ने ते एक दी गाला नी चार चार दी है गलना कर दी ती है गुरुनानक साब ने किया कुबद डूमनी कुदया कसायान पर निंदा कट चुछी मुठी करोद चंडाल कारी कड़ी क्या थी है जा चारे बैठी है नाल और बंदा कहे रूई कनी अंदर आंदी शरीर दा पाट ते समालना ही बड़ा मुश्कल है दूजाई नी सकेगा ते वेरे ए चार चार कि में ने असल विच ए अंदर दे विचार ने और जदो जड़ा विचार पारू हुंदा है बंदे दे शरीर तो ओहो जी है यो हरकता करा जान दा है अच्छा के ने चारी शुपियां बैठी है इते हुन बाबा कबीर साथ केंदे ने केंदे ने आए मन तू आपने इस लोब दे लब दे कारण कुटे वर के सुबह करके बदनाम हो गया जिते गुरु ते एक बाहदर पिता जी ते नो समझा रहे है के कुटे तो सिक्या लेले पर बंदा इस बासे भी तो रुपिया इस कार मैं है सो तू तू हूं डखा है अख़ दे ने एक कुटे सुबहा दे मनुख लोब दे अधीन होई मनुख जो कुझ तेरे इस कारविच है करविच की है तेरी अपनी मेंनत दी कमाई करविच की है तेरी दसान हुआ दी अपनी किर्ट जिसनु मान नल तू कह सकते है एफ मेरी कमाई है कैनु अख़ी जा गवांडी गोल जेना जी मेरा हो जाना काल कोई पता नहीं उस तो पहलो तेरा चलाना हो जे कोई पता नहीं इस कार मैं है सो तू टू हूंड खाएं और किसी ही के तू मत ही जाहें रहा हो किसे बिगाने वाल इशारा करके अपने पढ़न दी गल ना करी के ए सब मेरा है के दे ए बिगाने या दे ताननू देख के तेरे अंदर उठेया लालच असल विच एही कुटेदा सुबहा है अपने उते विश्वास नहीं अपने ते प्रोसा नहीं अपने उते सबर नहीं जिरा तेरे को लए तू दूसरे दे उते मालते नजर रख दे तेरा सुबह उते वरका है हिदैत कर दीती और किसी के तू मत ही जाहें इतिहास दे विच्चों वाची ये थे बहुत कुछ लबद है ऐसी गलनी ये दुनियावी लोकां वास्ते ही है एक गुर्देव पाद्शाजी दे आपने निजी जीवन अते दुनियावी परवारा विच्चों भी किते तुसी इना सिदान तनो शाड की जीन वाले हैं दी लिस्ट बनाओ ते बड़े सारी निकल दी जाए एते बाबा दा तुजी दा नाम भी यांदा है अपनी गलसी भी मैं गदी दा मालक बनना है क्योंके तियास को मुन कर नी हो सकते तन गुरू अमर्दा सावजी नुआ के लट मारंदा कारण की शे तु बारों आगे हैं असीते गुरू दे पुत्तरा कबजा साड़ा हाक साड़ा है इतो तक कभी संतोक सिंग जी ने सूरज परकाश जो पहली हैं जिल्दा ने शिरी गुरू नानक परकाश दे वेच जिकर कीता है के जदो गुर्ता गदी शिरी गुरू अंगत दे पाथशा माराजी नो बक्षिश होई ते शिरी चैंद जी ने थोड़ा जा विरोध रूप विच सवाल जबाब करके गुरू नानक सावनल राबता कायम कीता कहने पाथशा है पिता जी आप जी ने गदी ते दे देती अपने सेवक बाबा लेना जी नो गुरू अंगत साभ बना देता है हुन सानु किसे नहीं पुश रहा साड़ी जड़ी गलबात सी आप जी नाल आप जी ते पुत्र हुन करके लोग इजद मान देंदेशा ना ते गदी चली गई हुन एक दूसरे पासे ते साड़ी ते जिन्दगी हुन खराब हो गई ते बाबा नानक जी ने जो सुवेले बचन कहे कभी संतोक सिंग जी ने जो इतियास काब रूप भी चली करकीता है ओ केंदे ने गुरु नानक साब ने एक गलस समझा ही कहना लगे शरीचंद जी तो अड़ा प्रोसा आपने गुरु उते होना चाहिए दै लोब लालच तो रहत होके अगर तुसी पूरन विश्वास गुरु ते रखदेओं रभु ते रखदेओं ते गुरु कदे किसे नो दुखी नी होन दिन्दा परमेशर किसे नो दुखी होके रोन नी दिन्दा विश्वास होवे ते बंदा ततियां तवियां ते आरे दे दंदयां हे ठभी अनन्द मान जानदा है ते ओ बोल कभी संतोक सिंग जी ने लिखे ने के गुर पीरां के जो होवे सुआना तिनको जगत मानत महना गुरुआं पीरां दे कारविच रहन वाले जिड़े कुते ने लोग दे उननों भी पूझ जान दे यह भी यह गुरुपीर दे कारवेट है पामे गुर्बानी विच भी जिकर है बड़ा सुना होवाला बाबा कबीर साब जी ने देता है केंदे भी संत दे कारविच रहन वाले कुटे दा भी सतकार है पालाय हो क्योंके ओ नित सुने हर नाम जस ते साकत की बुरी माई कहता के साकत दू जनम देन वाली उस दिमावी बड़ी माड़ी है कि ओ पाप भी साहन जाए ओ पाप कर दी है ओ गुना कर दी है गल असल विच बिरती होते है मनुक दे जीवन अंदर केड़ा विकार किस वेले बहुत जोर विच है उस वेले बंदेदा शरीर जनूर मनुक ही दिस दै लेकिन असलियत एए है कि ओस दे अंदर ओ लोब करके कुटा बने है काम करके ओ हाथी दी जून है जबान दे चसके करके ओँ मशली दी जून पो हुगता है और एभी गुरू पाथशा जी ने सनू प्रेरन दिती है एग्यान दिता है मिरे गमीन प्रेंग पतंग कुंचर एक दोख बिनास एक एक अवगुन करके इनादा नाश हो गया है पंच दोख असाद जा मैं ताकी के तक आस कहने जिस विज पंजे ही मुजूद ने ते ओस दी आस की किती जा सके नहीं बचदा हो मादो अबिद्या हित कीन विबेक दीप मलीन मनुक अबिद्या नाल हित करके बैठा अग्यान नाल इस दा प्यार है क्योंकि जिण ने ने नी जान दा अग्यान लुप टा बन दे जिग्यान ना हुए अग्यान अहने ही ओने अइसा ते ने भी हनेरे नु मैं अंदर लेता हमांगा नई चंदन तो बाहर निकल जो हनेर है बबेक दीप मलीन ग्यान दा दीवा मेला हो गया है ते करम अपनी मर्जी दे कर देया ते अग्यांता दे वस पहके असी भी एक उच पोग जाने है लोब है लालच है अरदास पाहमें सारी रलके कर देया काम करोद लोब चूट निंदा इनते आप शडावो एप तरते इनको डारो आपन निकट बुलावो हो अपनी बिद आप जनावो घरजन मंगल गावों सचे पादशा किरपा करो अपने बिर्द दी संभाल कर देया अपने सच मारग दी सोजी दे देयो ताके मैं विशे विकारा तो उपर उठ सका मेरे करमानों देखे के को ये ना बोले इस विच लोब कुटा हर वेले पर बलने दे मैं बच सका नहीं ते ए खशर मेरा भी होना है बाबा कबीर साब उनों पहले बंद विच देखो समझो उन्देने सुरह की जैसी तेरी चाल सुरह शबद सुर्भी मूलतों बढ़े है संस्किरतों अर्थ बनदे गाँ उन गाँनों सब तो सिद्धा पशू के हा जानदे ओला और वास्त भी कता भी है तोसी कदे देखो गाँन दा जानवर गाँन पशू पामे उस दा बच्चा है पामे वड़ा है जितना मर्जी प्यासा ओवे दोड़के जो पानी नेड़े जानदा है ना ते ओपानी वीच अपनिया खुरियां नी पानदा ओपानी तो पिश्य रुकेगा ते तो उन लमका के ते पानी पिनदा है ते वापस पर्त दा है दूसरे पासे गहां दे वांगूई दोड़ देन वाली कमाज जाए ओभी अलग श्रेनी है उसनो पियास ना भी लगी ओवे शड़ दे ओ दोड़ के जाना पानी जो वड़ना पहला दो चार पुठे सी दे पासे पर्त ने चिकर नो उठा देना गंदगी पहला देनी ते पानी गंदा जे पीना भी है ते उसनों आप भी गंदा पीना दे बाकी लिए भी गंदा कर देना ते गहां दे सुबाधी गल की थी के केंदे तु सिद्धा बन के ते इंज दिखाने हैं सुरह की जैसी तेरी चाल ये थे बनुख दे पुशाके दे पहना वे दी गल है के गाँ वरगी ते चाल बड़ी सिदी साथी देखनो बड़ा बोला तेरी पुशत उपर चमक बाल केने तू वाकी सुन्दर बढ़ा है तेरी शकल बड़ी प्यारी है तेरी पुशलो ते वालबी चमक देने पहाब कुटे वरगे सुबाधी गल है के शरीफां वांगू तेरी शकल ते तेरा पहनावा बड़ा प्यार है बहुत सोना है देखो जे लोब दी गल कर दें या न अजब हमें असी ठाग शबद तो उननों अजाद नहीं कीता पर हमें गुरु नानिक साब कर गए सान अज़ ते सतकारनल कहना चाहिए दे बाबा सजजन जी क्योंके गुरु दी मेर वरती उना ते एक शबद पढ़के जिंदगी बदल गई ते गुरु नानिक दे में शंदे परचारक हो गए सजजन ठाग तुलंबे दी तरती ते अपनों ओ सुवेले जीवन जी रहे गए पहमें मारा सी कर्तूत मारी अंदर भिरती मारी सोच मारी दे कर के कम मारे सान लेकिन एक बड़ी कमाल दी गल है पहनावा बहुत ही चंगा सी लोग देख दे सान कहने सजजन थे बहुत ही वदिया है तरमशाल बनाई है अंदर मसीत भी है नमाज दी जगा भी है थे अंदर मंदर भी कहन दे बने है लोग का बिच बहुत परचलत सी भी उसदी सरां बड़ी मशुहूर है बन्दा भोता ही चंगा है आउक अगत भी कर दे लेकिन पिशे बिरती केड़ी सी लालच वाली दुनिया ने पाज समझे यानी उगेड़ना कित्यों सी गुर नानक साब पाज उगेड़नी गैसन के एसदी च्यालते तर्मियां दी है उशाक भी तर्मक लोकां दी है लेकिन जदो करतूत देखी ते मेरे मालक जी नो फिर केना पैगिया खेड़ की बरती बाबा नानक जी जदो पहुँचे उन नाल खुबे बाबा मरदाना रवाब चुकी होई है नाल एक पोटली है जिसे वेचे कपड़े ने उन उसने देखे अभी बंदा कोई तना अड़ लगद है उसनों की पता ए नूर निरंकारी है उसनों की पता ए नूर निरंकारी है को बहुत खातर तवज्यो कर दे है ते जिते गुरु नानक साभ मारा जिस कमरे विच रुके नालदे कमरे जो वियोत बंदी कर दा भी कदों सोन ते कदों मारा छुरा हथ भी जपकड के इंतजार करी जान दा है ते ओ सचन उपर गटाउन वाले बाबा नानक जी एहुन जड़ा शबद कबीर साभ कह रहे ने के सुरह की जैसी तेरी चाल तेरी पूंशट उपर चमक बाल लोग देखे के कहने ते तरमातमा पुर्श है ते परमातमा ता बहुत नस्दीक ता लगदा है ते उसनों भी कहने ते अबर गुर्णानक साभ ने साच परगड कीता साभिब कहने मरदानिया रबाब बजा बानी आई है बाबे मरदाने ने रबाब बजानी शुरू कीती ते जगत गुरु बाबा नानक ने शबद उचारन कीता रबाब दी तो हनु सुनके कन लग गए सजण दे भी उस कमरे वल जितों अबाज आ रही है ते अबाज विचकी तो हनु दे विचकी गाया गया उजल केहां चिलकना कोटम कालरी मस तो तेयां जूटना उतरे जेसे हो तो हुआ तिस सजण से नाल मैं चलदेया नाल चलन जित्थे लेका मंगी है तित्थे खड़े दिशान कोटे मंडप मानिया पासों चिटविया तठिया कमना आवनी विच्चों सखणिया बगा बगे कपडे तीरत मजवसन कोट कुट जीया खावने बगे ना कहिया शबद सुनेया ते हाथ विच पकड़े या शुरा ए लापेना शुरू हो गया बड़ा परेशान ए जो कुझे गंदे पए है यह ते सचाई मेरी है ए जो कुझे सुनदा मैं कना रही है यह ते मेरी पिक्चर बन दी जा रही है कि चिट्टे कपडे ने पर अंदर बिरती लोका नुगमार के खान दी है मिंटनी लगे या दोड के बाबा नानक जी ते चरना ते छुरा रख देता कहन दे रब दे बन दे हो जो कुझे तुसी ए गाया है ए तुसी मेरा हाल मैंनो सुना देता है बच शचंदी की सान एही ते समझाना है गुरुनानक साब ने कहन लगे सजना तेनु समझ पैगई तेनु अपना असली चेरा नजर आगया इस तो वड़ी गोर कोई प्रापती तेरे जीमन दी ने जनिया को रूहां बैठी है या दूर दुराडे बैठके तुसी सुन रहे हो सच्चाई एही है के मनुक सुनता बहुत कुछ है पढ़ता भी बहुत कुछ है पर जितना ग्यान है उसनो अपलाई दूसरे ते करता है जितना ग्यान उसी लेने है और कोशिश हों दी है मैं सामने वाले दी कमी खोचाऊ उस ग्यान रही ते फिर कहने दे तेरे बीचे कमी है पर गुरू ना ने किदा सिदा अंतने वेकल है बाबाजी कहने तू जितना पढ़ता है उसनो अपने उते कोशिश कर वाचन दी देख के जो गुरबानी कहने दी है वरना करतूत पशू की मानस जात लोक पचारा करे दिन रात बागर पे एक अंतर मल माया छपस नहीं कच करे छपाया बाहर ग्यान ते हन इशनान अंतर ब्यापे लोब सुआन उस लोब सुआन दा जिकर है तेरी पूच्छट उपर चमक बहाल सुना बहुत है ते शरीर करके बड़ा सुन्दा रहा है वस्तर तेरे बड़े प्यारे तार्मक ने पर लोब ने तेनो कुते दे रूप वे चुपेश कीता हुए है सज्जन ने जीवन ही बदर लेया गुरू पिता को लोगयान लेके बानी सुनके अज़ जरूरत ऐसी सरस्ती चलिये अज़ जरूरत खे गुरू दे बचना नो अपने अंदर तार्न करिये ते एजडे विकार रूप वेच सानू अलग-अलग करमा करके जुना बदलन दे पड़ा पार करने पेंदे ने जुना तो मुक्त हो सकीए और उस ताइक कोई किटांग है कर बंदे तु बंदगी जिचर कट मैं साह बंदे बंदगी इक्तियार जदो तक तेरे को ले इंसानी जामा है तू केवल बंदगी कर अगर तू बंदगी करेंगा ते फिर सफल है वरना जिन्दगी बे बंदगी शरमिंदगी हो जेँचेर ते शरमिंदगी इस करके जदो बंदा माड़ा कम करता है लोग के ते चंगा जानादा से ते बड़ाई लाल ची है लाल ची गुता हुन सिधा नहीं कहनता इशारा उसे पासे हो गया ते बबाबा कबीर साभ क्योंकि सची रूफ है ते उपर तक चेह रहे ने कि तेरी सुरह की जैसी तेरी चाल तेरी एहालत ऐस बन दे जदो लालच अदईहन है कि गावर्गी चाल है पर सुबा तेरा कुते बर चाय है अगले बन वेच लूफ लथ केंदें है जदुन लालच अधीन हो जानदाए ना फिर पराए कारवल तक दाए ते पराए कारवल तक न लगए हैं एस दी बिर्ती ए है के जे मालक सामने खलोताए ते बहुत निमाना होके पूश लही लानदाए तुकड़ा पाद दाए कारदा मालक खानदाए ते अगले कार चला जानदाए पर जे कारवल खुला ते कारवल खुला ते कारवल खुला ना कोई ते फिर कुते दा सुबा आए भी जित्ते कुछ सूंग दाए पूँच दाए उ उत्ती मूँ मारना शुरू कर दें दाप हमें खान दी चीज़ है तो हमें पकान दी कोई चीज है उसने हत्थ मारना है मुँ मारना है अपने वनों कोशिच है एही आलत लालची बंदे दी ये बाबाजी कहने चाकी चाटे चून खाहे तू गया है ते चकी नू चट लेया चून कहने आटे नू तू आटा खा भी लेया क्यों कि थे कुटे दी गल कर रहे ने सुबा दी गल कर रहे ने उने एक लालची मनुख है उ माया रोज वर्त दे खुब वर्त दे के निपल ही गल है ए आई बर वरतन वास ते अटा खे खान नू रहे चल तू खा लेया ते ठीक है तेनू खुला मिलेया तेरे सामने कारदा भुआ दर्वाजा खुला सी तू जाके चक्की दे कोल उसने विच मूँ मार लेया उसनू खा लेया उसनू चट लेया ठीक है पर केंदे तू तू ते इनना लालची हो गया है खान तो बाद भी चाकी का चीतरा कहां ले जाएं और चक्की विच फेरन वाला जेड़ा कपड़ा उन्दा है उस प्रोले नू भी उस कपड़े नू भी चुक के ले गया तेरा ते इनना लालच वद्या हुए है उन बंदे वास्ते ए उदार ने इस तरह वरती मेरे मालक ने बाबा कभीर साब ने केंदे कुटे ने खाना सी ते खाना कोई गाल ने पर लालच अंदर है ते ओ कपड़ा भी चुक के ले गया केंदे बंदे दी भी आलते ही कुछ है खा ले खर चले हंड़ा ले वरत ले वरता ले लेकिन केंदे जदो साम साम के इकठा कर दे है ते ओस कुटे दे सुबहानल तेरा जोड बंदे है जिरा लीर नू भी चुक के ले जान दे तू जिन्ना मर जी तेहर कठा कर ले हुन कुटे ने ओ लीर खानी कोई ने कुटे ने उस चकी नो पुंजन वाले कपड़े नो खाना नहीं है पर इत्तो चुक के लेकिया अगे कुछ होर मिल गया उसने उसनो खाना शुरू कर देना उसनो शट देगा कहने तेरी भी आलते ही है खर्चेया खान जोगा रखेया कोई गाल नहीं कहने तु जड़ा जोड़ी जाना है जोड़ी जाना है ए उस लोबी कुटे वरगा सुबा है जड़ा अखीर पता नहीं कि थे शट के जाना पहता है कोई पता नहीं कि थे शट ना पहता है इसे लिए गुरू ने जिकर की ता लोबी का वे साहना की चैजे का पार वसाये जितो तक जो और लग दै इस जुबान दे चसके ते अंदर ली लालच दी बिर्ती दे अधीन रहन वाले बंदे को लो बच के रहना इते भी दो उदारना मैं सांजीया इते आसदिया करा ते को कुछ बंदे ओने जिना ने लालच भी चाके तरो की ता ते कुछ ओ संतोखी ने जिना ने इस लालच नो अपने नेड़े नहीं आन देता गुरमत दे अंदर इते आसदे अंदर गुरू साब दे जीवन दे नल सबंदत दोनो तरह दे पहलो साड़े सामने आंदे रहा है इते लालच अदियन गंगू आन दे इते लालच अदियन पर थी चंद जीदा जिकर भी आन दे वामे गुरू दे पुतर ने ते गुरू दे प्रहा ने पर जद उन लालच आया ते सुलही खान नू भी चड़ा के ले आये जद उन अंदर लालच सी भी गदी ते मेरा कब जाओ उना चाही दै हो ते मालका ना हक समझ देने ना ए भी दो तरीके दी गाल है एक उन दी ये बादशागत एक उन दी ये पातशाहत पातशाह ते बादशाह भी चंतर है पातशाह केंदे ने पात केंदे तक नू बाद जड़ा बनदा तक ते बैठदे और सचे तक ते बैठदे वाला सतगुरू है इस करके सुन उसी पातशाह केंदे है एक गल आंदी ये बादशाह उ बनदे बादतों जिरा वाद विवाद भी चुल जिया रहन दे ते वाद विवाद दे विच फते असल कर दे ते ओ बाद शाखत भी चुल जान दे लेकिन उस दी जिरी लड़ाई है ओ खतम नहीं उन्दी गदी ते बैटके एक ते सवाल आन दे भी गुरू गोमिन सिंग जिरू भी बाद शाख लिके आगे है पर उते खाली बाद शाख नहीं है उते बाद शाख दे नाली का कर होर जुड़े है बाद शाख दर्वेश जिते दर्वेश बाद शाख है उते बाद वाला बाद शाख चहरे वाला बाद शाख नहीं है उते दर्वेशी सुबह अगर के उसनों बादशा के ए के तू सारी काइनात नो अपने दर्वेशी सुबह नाल जित ले आ वैसे तू सचा पादशा है पर्थी चंद जी सोच देने दुनिया भी बादशागत है मैं नो मिलेगी पर की जान देने भी सचे पादिशादा टिकाना है खैर लालच अदिहन आके शिकायता शुरू आया सुलही खान आया ते मालक ने किरपा किती बचान न पढ़ दे हैं गुरू गुरू गुनसाब जी महराज दे अंदर उस लालच दी बरती कारण सदे गए सिपाहिया नू लेके आये सुलही खान दी की हालत बनी पहला सिखाने सला देती सचे पादिशादे को बंदे लेके आ रहे है किते कुछ माड़ा न वर्त जे ते पादिशाजी नू सलाह देती गई पर्थम मता जे पत्तरी चलावो कोई चटी पत्तर पेश देओ पर सुनके कीता की मैं सब की चछोड प्राबर तू ही ते आया ना ते चटी पेजी ना बंदे पेजे ना कोई हो रही ला बसीला केने मैं ते दाते नू याद कीता भी तू ही मालक हैं सब कुछ दू करना वाला है ते फिर खेड की बर्ती सुल्ही ते नारायन राख सुल्ही का हाथ कहीं ना पहुंचे सुल्ही होए मुआ ना पाक ना पाक हुंदे अपवित्र ते इसलाम विच ना पाक शबद आंदे जदों कोई सड जाए क्योंकि इसलाम विच केंदे है दफना दे हो حضرت محمد صاحب قیامت दे दिन आनगे कबरां विच्चो सानू उठानगे ते मुड़ जिन दे कर लेनगे जड़ा सड़ गया ओते उना दी नजर तो वज़ा रह गया उसनू नापाक केंदे सो लालची बिरती ने कुवार कराता गंगू लालची दे इन गुरू दे बच्चे दे गुरू की सतकार जो माता जी नो पकड़ वों दे की असर हो या हुन दुझे पासे आजो एही दिली है लालची दित्ता जान दे पाही मती दास नो लालची दित्ता जान दे पाही सती दास जी नो लालच दिता जानदा है पाही दे अला जी नू लालच दिता जानदा है बाबा सुबेक सिंग ते शाहबाद सिंग नू लालच दिता जानदा है पाही मनी सिंग नू लालच दिता जानदा है पाही तारू सिंग जी नू शड़ देयो की पे यह पर उना ने कह देता इल्लालच दे अधीन जिन्दगी बंदे दी जो उन नहीं रहन दी बंदा कुते दी जो उन विच जन दे चुकि शबद है साथे सामने इस करके खजूर ने बचन कीता के ओपदार था दे मगर लग के जीन वाले लोग ख़वार होए उना ने बदनमी खटी उना नो लोग याद नी करते लेकिन जिना ने अपना जीवन सिदक विच रख़दे यां गुरू दे दे गोई संतोक विच प्रोसे विच रख़दे यां जीवे है उना नो उसी अरदास विच हुन भी याद करांगे जिना सिंगा सिंगनिया ने तहरम हे तसीस दिते बंद बंद कटाए खोपरिया लू है यां चर्खडिया ते चड़े आरे यां नल चिरुवाए गे खोपरिया लू है यां देखो बंद बंद कटाए कमाल है क्या सिदक है क्या प्रोस है ते उन्हादी कमाईदा ते आंतर के असी की केने हैं बोलो जी वाहे गुरू क्यों? कि ते मालक किरपा करे साधेच भी और गुन आ सकन इसे करके याद किता जन्द है आखदे ने चाकी चाटना है चून खाहें चाकी का चीतरा कहां ले जाहें चीके पार तेरी बहुत डीट चीका शबद होन बिसर गया चीका उची थामे टंगे रसियां दा एक बनाया होया हुंदा सी जिस दे अंदर खान पीन दी वदी होई चीज नू बीबियां माईयां समाल के रख दिन दीयां सन दो कारण सन एक ते उची थामे है किसे कुते बिली दी पोंच तो परे है ते दूसरा उते हवा लग दीया दुबारा वरते आ जा सके इस अखर नू लेके अरदास बीच एक शबद वरत दीयां सी देखो हुन फिर बोलांगे जदो अरदास कीती जाएगी याद करने हैं सिखादा मान नीवा मत उच्ची मत गोबे तेरी शिक्के वरगी जिस बीच शूब कुन सांबे रहन ते मान गोबे तेरा नीवा क्योंके मन विच कोई पता नी कदो कुटा लोब जेडा उखड़ा हो जाए ताके तेरी मत नूँ जुठा ना कर सके तेरी मत विच रखे हीरे जवारात शुब गुनानू गंदा ना कर सके तू नदी वरतों कर लमे मन नीवा मत उच्ची होवे शबद है छिके पर तेरी बहुत डीट तू छिके वल वड़ाता करें है तू अपने तो उच्चे वाले पासे बहुत तक दें पर तेनू पूल गया मत लकरी सोटा तेरी पर है पीट तेरे लाकुते कोई सोटा ना मारत वे उले खे वेच्च ते बिगाने कर आमल तक कदा है इस दे विच्चो निरे रोग पैदा उन्देने एक और शबद बाबा कबीर साब जी दा शलोक है कबीर गरब ना कीजिया रंक ना हसी है कोई अज होसो ना होसम हुंद मैं क्या जानो क्या हुए अज सहस खटे लख को उटता हुए तोड़ी जदे परवाई नहीं करता पता हुदो लगता है जदो सिर पकड़के बैठके रोंदा है केंदा एक पुतर दिता शीर अबने बोती माया हो गई उसने गंदमंद खाना शुरू करता उसने पुशाक बदल गई उसने शौक बदल गए लम्भी चोड़ी किते करोड़ां दी गड़ी लेके जा रहे है सी मैं ते गया साचार दमडे कटे करन पिछो खबर आई भी होते अक्सिडेंट होगे मौत होगे तो जो जहर कटा करी जाना है उस जहर ने तेरी उलाद नू तेरे परवार नू जहर खानदादी करता एए है तेरी तीठते उत्ते है मैं होर उपर मैं होर उपर जावाँ पर जदो सोटा पहनदा है फिर गएंदा मैं उनकिस जो गर रखन है उनते जेड़ा पहनदा हो भी नी शोबदा कपड़े यादे टेर लगे ने ते आखो चंगे पाले केंदा होन ने कुछ शोबदा उनते जड़ा पाया ही ठीक है रोग भी पैदा होन के सोग भी पैदा होन के एस उटता है पता नहीं लग दा का दो आगे वाच जे इस करके डीठ दे नाल नाल अपने पिशे भी ताक भी मैं करदा गी भी याँ मैं खलोता कि ते याँ बिगाने याँ नू ताक दे याँ ताक दे याँ अपना असला ते वजूदी मुका बेठा आखरी बंद खे केंदे कह कबीर पहोग पले कीन ए लोब कारण कुते वरगे बने हुए मना एक गलचेते रख तू बहुत कुछ खादा बहुत कुछ उजाड़या पर मत कूँ मारे इट टेहम एक गलचेहान रखी खा भी हंडा भी पर एहो जा ना खा बैठी के तैनू ओ रोटी देन वाला की इट टेम मारदावे कही वारी की होंदा है किसे ने दो एक दो कुते कठे रखे हो ना दो ते दोना नो टुकर पाए हुन एक नो मूँ चुके ते दूसरे नो कूरदा भी रे ते माला की वे रसा खेचे के कहन दा नहीं तेरा तेनू मिल गया उसनो खा लेन दे नहीं मन दा फिर सोटा भी पह जान दे चल पासे हो ए उस दाए है कहने खा जरूर कहे कभीर पहुग पहले कीन खादा पोत चंगे चंगे पहुग तू जीमन भी चतारन कर ले खादेने हडाएने पर मत कू मारे इंट टेहम ए गले आद रखें कि किते कोई तेरे सिर उते इट टेहमना मार दवे ऐसा इतना जादा लालच दे अधीन ना होई तू पहुग पहुगण भी ची रुजया रवें ते इनादा अंत पता की होएगा अखीर एई होएगा कि जड़ तेरे सिर बिच इट वजेगी फिर तू ठीक नहीं हो सकेंगा तेरी मौत हो जाएगी अलोबी कुते अबिर्ती करके मन अंदर पोगन वाले विचारनों उठन वाले ख्यालनों गुरू ने ताड़ना कीती है सुचेत हो क्योंकि संतोख तो ही नी जिन्दगी खुआरी दा मूल है ते जिते संतोख है उते लोब नहीं और जिते लोब है उते संतोख नहीं अंदा एपावन शबत जिसदे अंदर अजबाबा कबीर साब ने सानों प्रेर ना देती ये ग्यान देता है कि अपने मन विच जदों भी एहोजे विकार उठन ते असी शुक्राना करिये अरदास करिये पाद्शा किरपा करो मैनू ओ मत बख्षो जिस करके सुर्खरू के चल सका लोब अगर लोब दे नाल दोड रहे है ते मन्जिल नहीं मिलेगी खुवारी हो जाएगी दो तरीके दियां चीज जाने मैं दो मिंटां विच गल पूरी करके शुमापती कर देया रंग है समझाना नहीं बेंती कर रहे हैं भी अचिटा का पड़ा है इस उते दो तरीके नाल रंग दी यह दो लिलारी नो देयांगे उसनो कांगे भी इस ते ना बहुत स준र कोई रंग करदे वो ऐसा रंग करदे कि लोका नो दिखाने भिर देया देखो जी किना सोणा रंग लगया करपड़े इस करपड़े नो एक वैसी कोई रंग पहजे जिरा मैं ना चांदा हुआ ते उसनु शुपन दे फिर दे या रंग होई हो निला सी जिस देना कपड़ा रंग वाके पाया ते दिखाया ते ओई रंग की ते कठा डूल जाए ते लोग केंदे ने भी ये कपड़ा ते खराब है तो क्यों पायी फिरता है पहली कल बंदा पंदा ही कोई ने उसनु कहने या दाग इकनु कहने या सोनी रंग तर दे के चंगा बनाना ते जे लोब ना होवे ते किरत नहीं करांगे पर किरत नु गुरू दे हुकम भी जी के करिये ते ओ सुन्दरता है असी मार नल खड़े होके कहांगे दसानु हादी केरता है पर जे किते लाला चदी ही ना जे ये गुवांडी दे करों चुरा के ले अंदा होवे फिर शुपा शुपा के रख़दे हो कोई देखना लवे दसान के नहीं किसे नु जाड़े कर पे है सो ए बिर्ती दी गाले अपनी बिर्ती नु गुरु शबदनाल जोड़के गुर्बानी पढ़िये खंडे बाटे दी पाहुल लएए नितने मी जीवन बनाईए ताहीं फिर गुर्बानी पढ़ी सुनी गुर्द वारे आया साड़ा थाएं पैसके दै इतने एक बचन परवान करने शबद वीचार कर देया बेंत गलतियां हो जान देया हनसाद संगत अते शबद गुरु बक्षन जोगने बक्ष लेना फते दी सांज पाउजी वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फते झालसाए जब यजिए